सरकटवाए जाने दी हैं ऐसा काम महान किया सरहद पर अपने वीरों ने हर दम ही जैगान किया आओ याद करें सब मिलके कारगिल की शौर गाथा एक साथे और भी था उचे उचे परवत पर वो हर मुश्किल से गुजरे थे आगे आगे बढ़ने वाले कभी न पीछे हटते थे ऐसे लड़े वो देश की खातिर अपना सब खुरवान किया एक साथे और भी था एक साथे और भी था जैहिन नमस्कार मैं श्रया सर्पदेव कारगिल की शौर गाथा एक साथी और भी था इस शो में आप सभी का स्वागत करता हूं जनाब मंजुल मिश्रम मंजर का एक गीत उखाड दें उखाड दें जड़ो से अब उखाड दें चलो तो आज दुश्मनों के होसले पचाड दें सदा हमारी ओर वक्र दृष्टी से है देखता हमारे आंगनों में बम के गोले रोज फैकता दिखाओ जब सबूत जूट बोल बोल एठता उनी के घर में घुसके उनकी जिन्दगी उचाड दें उखाड दें उखाड दें जड़ो से अब उखाड दें कभी न नीजिता से बाज आया है न आएगा वो दुश्मनों के साथ मिलके आँख भी दिखाएगा विशैले सर्प की तरह सदैव फन उठाएगा कुचल के उसका फन चलो जमीन में ही गाड दें उखाड दें उखाड दें जड़ों से अब उखाड दें हदों को तोड कर तुमारे घर में घुसके आएंगे तुमारे रक्त से रुदय की प्यास अब बुझाएगे जला के राक करके तुमको खाक में मिलाएगे धरा के मान चित्र से निशान ही पिकाड दें उखाड दें उखाड देने की कामना एक कवी कविता में करता है लेकिन एक फौजी अपनी जिन्देगी में यही उद्देश्च लेकर युद्ध भूमे में आगे बढ़ता है चाहे इसके लिए उसे अपनी जान ही क्यों न कुर्बान करनी पड़े मैं स्वागत करता हूँ मेजर अखिल प्रताप का आए मेजर वेलकम वंस अगें तो दिश्वी तक फागिया प्लीस टेइग इस सेट आपका हार्दिक स्वागत है मेजर साब चाहिए चर्श को मेजर अखिल ने सेना के कई महत्वपूर्ण उपरेशन्स में भाग लिया है उपरेशन पराकरम के आप हिस्सा रहे इसके अलावा अन्या कही महत्वपूर्ण उपरेशन्स को आपने कमान किया है आप युद्ध की बारी किया समझते हैं आप हमें कार्गिल युद्ध के आज के हीरो कैप्टन नुंग्रूम के अदभुद पराकरम के बारे में बताएंगे लेकिन उससे पहले हम देखेंगे एच्छोटी सी एवी महावीर जक्र से सम्मानित भारतमा के सुपोर्ट कैप्टन केशीं क्लिफ ओर्ड नुंग्रूम देश पर अपनी जान कुर्बान करने वाले अदभ मैसासी कैप्टन केशीं क्लिफ ओर्ड नुंग्रूम के असाधारन वीरता को देश सलाम करता है जसने अपनी बहादुरी से देश को विजय के पारी शुरुआत फिक दो लफसों से करते हैं चलसात के हसरत दिले मरहूम से निकले सैनिक का जनाजा आयसाब निकले तो जरा धूम से निकले क्या बाद, क्या बाद, बिल्कुल, इत्यास गावा है, जो मुलक अपने सिपायों की कदर नहीं करता, वो तरक्की नहीं करता, अगर हमारे हीरोस की कुर्बानी बेमानी होते हैं, तो कश्मीर, लताख और पूरुवत्तर भारत जैसे, कई हिस्से हमारे बदन से कट गए होते ह सायद भारत अपंग होता, पूरुवत्तर भारत से मुझे याद आया वो हिस्सा जिसकी कहानी आज हम मिलके सुनाने वाले हैं, आए हमारे साथ, हातों में हाथ अपने एक और साथी की बात, मावीर चक्रे से सम्मानित, कैप्टन केशिंग क्लिफोर्ड नोंगरुम, तो पूरा 39 ही मनमोह का रोचक है, क्यों जे? जब उस लड़के को प्रोसाइद करने वाले वही सेने, उसी लड़के को सरूट करते, जिस दिन वो भार के सेनक आफसर बना, महावीर चक्रविजेता, कैप्टन केशिंग क्लिफोर्ड नोंगरुम, 1975 का साल, महिना मार्च का, तारीख साथ, वक्त साथ, सुबह, मेगाले की राजधानी शिरॉंग, गीली ठंड़ती, बादल और पहाड चुआ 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 खेल रहे थे, हरियाले उन्हें देख देख मुस्कुरा रही थी, एका दुक्का मवेशी चहल कदमी कर रहे थे, जिंदगी कमोबेश अलसा रही थी, प्रवेश कर लिए, एक नागा और एक खासी के खर, एक गोल मटोल बच्चा आया था, उसे अस्पिताल की जिरॉत नहीं पढ़ी बाइदेवे, वो घर में ही पैदा हुआ था, जी, और नाम रखा गया बहादेंग, बहादेंग, एक खासी भाषा में बोलते हैं, मतलब छो मेगाले का खासी समाज, मात्रु सत्तात्मक और मात्रु बंचिये हैं, माने औरत प्रधान, यहां मा का नाम, उपनाम और संसकार मिलता है बच्चों को, मा सर्वोच्च मानी जाती है, तक्तिकत रूप से मुझे भी यह माखूल लगता है, यह हमारे जो मेजर है, इनके नाम ILL, एक L मा का है, पिता से सीनियर होती है मा, हर मा अपने बच्चे को उसके पिता और समाज से ही, नौ मैने पहले से जानती है भई, तो उसका हक ज्यादा हुआ के नहीं, बिल्कुल, तो केशिंग क्लिफ़ोड नोंगरूम के नाम में माबाप दोनों हैं, और घर की भाषा यानि उन्तरी मां की मातरभाशा खासी है, जो उनकी मां की भी मातरभाशा है, जी, जी, और शिलॉंग के डॉनबास्कु टेक्निकल स्कूल में एक सड़क पकड़के क्लिफ़ोड अक्सर फौजी इलाकों की ओर तफरी करने निकल पड़ता था, हैपी वैली की तरफ और उस फौजियों के साथ फुटबॉल खेलते-खेलते वो बड़ा हुआ और बॉक्सिंग का चाओ रखने वाले इस शर्मीले पर मजबूत पहाडी यूवक ने सिन एंथनी स्कॉलेज से रस्ता पकड़ा O.P.E. का ओफसर्स ट्रेनिंग अकाडमी चिन नहीं चिन नहीं इंदू गंगा जल है हम जिएंगे तो इसके लिए मरेंगे तो इसके लिए भारत के लिए मरने वाले सैनिकों की गाथा हम शो के द्वारा आप तक पहुचा रहे है हम कैप्टन नुंगरुम की असाधरन वीरता के बारे में सुनने से पहले जान लेते भारतिय सेना अफसरों से कैप्टन नुंगरुम के बारे भाईयो देखते ये भी मुझे एक वाक्या याद है जब 0.4812 में कैप्टन क्लिफ़र्ड शहीद हो गए तो उनकी शहादत की सुचना आर्मी हेड़कॉर्टर के थूँ आर्मी हेड़कॉर्टर के एक मेजर जेनल ने मिस्टर पीटर्स जो की कैप्टन क्लिफ़र्ड के फादर थे उनको दी उससे अगले दन आर्मी हेड़कॉर्टर से जेनल जेनल साब मेरे को फोन किया और उन्होंने बताया कि मैंने मिस्टर पीटर्स को कैप्टन क्लिफर्ड की शायदत की जब खबर दी तो एक बार इनिशिल शौक के बाद में कैपिन मिस्टर पीटर्स ने बोला कि जनाब आप पल्टन के कमांडिंग और सर करनल बालोटिया को मेरा एमेशे जरूर पहुचा दें क्लिफर्ड की डेथ का हमें दुख है लेकिन मेरी उनसे गुजारिस है कि जो पल्टन को जो टास्क मिलावा है उसमें कोई कमीन आने दें और इस सेट बेक को भूलके बहादुरी से आगे बढ़ते रहें ये सोचने विचादने के टाइम बाद मारेगा अभी हमने सुना करनल भलोतिया को मेजर साब आप अब हमें कैप्टन नुंगरूम की रेजिमेंट के बारे में बताईए जी बिल्कुल 5 सितंबर 1997 ऑपसर स्टेनी अकाडमी से कमिशन प्राप करके सेकंड लेटनेंट कीशिंग क्लिफ ओड नुंगरूम ऑज़ाद भारत की पहली लाइट इन्फिंट्री रेजिमेंट जम्मू एन कश्मीर लाइट इन्फिंट्री मार्च 1999 की शायद बात है शायद नहीं उसी की बात है शियाचन ग्लेशेर में अपनी पोस्टिंग के तोरान वो छुट्टी पे अपने घर लोटे और अपने बड़े भाई की शादी में गए थे सेकेंड लेफटेनन नोंग्रूम बन चुके थे और इस कुछनुमा महोल के तौरान भी वे शिलॉंग के स्कूल और कॉलेजेस में यदा-कदा चले जाते थे युवकों और बच्चों को तक्रीर देने के लिए उनसे इंस्पायर करने के लिए और उन्हें विश्वास था कि अपने पुर्वोत्तर प्रांथ को समुचे भारत से चोड़ने का एक उंदा तरीका है और कि वो भारते सेना से चोड़े हैं अप्रेल 1999 में क्लिफोर्ड अपनी पल्टन वापस दोड़क है केशिंग नुम्गरूं परिवार को अपने बेटे और भाई की मुस्कुलार के उनकी गिटार के तार हार्मोनिका के सुर और उनका बनाय हुआ खाना याद आने लगा उन्हें शायद पता हुथा कि वो अपने बाहदिंग को आकरी बार दीख रहे हैं तो शायद वो ने रोकी थे शायद लेकिन किसी की रोकने से सेनी कब रुका करता है उसे तो बस एक ही पुकार की जरूरत होती है धर्थी की पुकार बस वो निकल पड़ता है फना होने के लिए कैप्टन नुंगरुम भी परिवार को छोड़ कर चले आए कारगिल के अपने उस मिशन पर जहां बहुत कुछ उनका इंतिजार कर रहा था नौ मई 1999 की बात है बारा जेक लाई को बटालिक जाने का होकम मिला उन्हें ताज्यू हुआ क्योंकि अपना कारेकाल पूरा करके पल्टन का अग्रिंदन लग्दाख से दिल्ली की तरफ उच कर चुका था अपनी पीस पोस्टिंग गंधिवा टोल टू पर आला कमान के होकम से पल्टन समझ गई कि दाल में कुछ काला है पल्टन पल्टी पता चला कि गुरू को गुड मान के चेला शक्तर होने की फिराक में है मतलब हमारी कोक्स हमारे घर से निकला बच्चा हमारी ही मुंडेर से बेदखल करने के चक्तर में हम ऐसो को बच्चा ने आस्तिन का सांप कहता है और आस्तिन के सांप को आप जानते ही एकी इलाज होता है उसे कुचल देना जहर तो जाएगा नहीं कमजर्व का तो बटा लेगा जमू और कश्मीर का अती दुर्गम शेत्र दुश्मन की मोर्चे बंदी और सैनिक कारवाई का गड़ और सब्सक्राइब कर दुश्मन को रोज सुचता हूँ वो है वो है अन्पिंपगों के लिशाद हमारे साथ बने रहे हम बस लेते एक छोटा सब्सक्राइब एक साथी और भीताइब अभी आपने सुना कैप्चुन के बारे में मैं अब आपको बताता हूँ कारकिल के युद की कुछ और कहानी बारके वायू सेना के जाबास पाइलेट 11 मई से ही धल सेना के सपोर्ट में आ गए उनकी मदद से सैनिकों को ले जाना उनकी रसद, हतियार, गाडियां, दवाईयां, मशीन गन, तौपे आदि को ढोना आसान हो गया था ये इतना आसान भी नहीं था शत्रू की कोलिया हमेशा घात लगाये रहती थी कि कब मौका मिले और वो वायू सेना के विमानों को अपना शिकार बनाने दूसरी तरफ ये क्षेत्र समुद्र तल से करीब पंदरा हजार से अठारा हजार पात सो फीट की उचाई पर है ऐसे में ये विमान करीब करीब 20 हजार फीट की उचाई पर उड़ते थे वहाँ पर हवा का खनत्व 30 प्रतिशत कम होता है ऐसे में आक्सिजन की कमी से विमान के अंदर पाइलेट की सांसे बंद हो सकती है और विमान भी दुरगटना ग्रस्त हो जाए तो असंभव नहीं है लेकिन हमारे वायू सेना के पाइलेट इतने कुशल है कि उन्होंने ऐसी किसी भी अनहोनी को होने से बचाए रखा मैं कारकेलियोदी के बारे में आपको और भी जानकारियां देता रहूँगा पहले जानते हैं आज के हमारे हीरो शहीत कैप्टन नुंगरूम के ओपरेशन के बारे में मेजर अखिल प्रताप से तो मेजर साब हमें बताईए कि इस ओपरेशन की क्या विशेष्टा थी जिसका नेतरुत्व कैप्टन नुंगरूम ने किया जून के महिने में जब 12 जेकलाई के प्रारंबिक हमलों में सफलता के दर्मियां उने काफी नुकसान हुआ तो पल्टन को विश्राम दिया गया 30 जून 1999 खालूबार की परवतिय श्रिंकला पॉइंट 4812 नामक चूटियों का इलाका और लगवक 16,000 फीट की उंचाई और तस खंटे की खड़ी चड़ाई मिशन था दुश्मन की साहता के द्वार बंद करना उसके आवगमन के रस्तों को काट देना और उसको पॉइंट 4812 से खदेरना युद के बीच 25 जून को नए नवेले कैप्टिंग बने केशिंग क्लेफोर्ट मुंगरुम ने अपने पापा को खट लिखा वो खट उस बहादूर के यकीन पे था कि वो जंग जीत के लोटेगा एकाथ महीने में शायद और 26 जून को रात तक्रीबन सवा 11 बजे अपने परिवार से बात भी की चुकि सेटलाइट फोन था तो मिनिट भर भी बात हो नहीं पाई बस पहाडों से पहाडों का शायद वो आखरी अलविदा था वो और उनकी टोली अपनी गली छोड़ के चली थी मुझे एक बार फिर वो बॉर्डर फिल्म का गाना याद आ रहा है लबालब जोशो चुनून से कैप्टन नुग्रूम और उनकी टोली चली 4812 पर कबजा करें जानते हैं मेजर अखिल से कैप्टन नुग्रूम ने सामरिक महत्वा की वो पोस्ट दुश्मन से कैसे हासिल के इस मिशन की सिम्यवारी दी गई थी कैप्टन नुग्रूम को और ये मिशन लोहे के चने चबाने जैसा था और इसलिए कप्टान साब ने फूप फूप के कदब रखा वो सबसे पहले पहुँचे दस्ता पीछे था और लक्ष के करीब पहुँचने पे कैप्टन और उनके दस्ते की खातिर तवाजो कोई अचूख गोली बारी से उनके जांके लाले पढ़ गए साब और दो घंटे तक दुश्मन ने बांदे रखा चम के मुकाबला हुआ लेकिन कुछी समय में कैप्टन नोंगरूम समझ के कि दुश्मन किले बंदी करके बैठा है और निके हमले बेशर हो रहे हैं तो वक्त कमी से इनकी तर्कीब चली नहीं और जो तर्कीब बनाई थी वो भी नहीं चली तो ये वक्त करो या मरो का था थकान से पूरे पर जोश से लबरेस कैप्टन नोंगरूम ने दांत भीचे और खुल के तूटे सामने साथ कोले उचाले और हवलदा सतीष चंदर को इशारा किया कि वो संसंग हमला बोल दी और भारत माता की जह की ललकार के साथ जम्मो और कश्मीर लाइट इंफेंट्री के वो वीर कहर बनके बढ़ से दुश्मन तांतों तले उंगलियां दबा बैठा वा बंकर नेस्तों नाबूद होने चले थे और उसे जटके से किये हुए आकरमन का विश्वासी नहीं हुग इट वसे सर्प्राइज एलेमेंट विच वुख त अमेरिजिंग और कैप्टन नंगरूम ने अंजाम के बारे में नहीं सूचा है उसके सिर्फ अपने इरादों को अंजाम दिया उस महावीर के हद बोले अपने साथ शे दुश्मन उडा ले गए अपने साथ शे दुश्म से मैं जब मैं मेरे जरनल था मैं वहाँ पोस्टिट था मैं इनके पेरेंस को अच्छी तरह से जानता हूं इंके धर दी गया हूं कई मात्बा वहां पर एक मेमोरियल है लास्ट येर भी मैं इस इस तारीक तीस को जब वो शेहीर हुए थे तो वहां राज बहुने फंक्शन था जब 0.4812 की लड़ाई हुए 30 जून को इसने धावा बोला और इसके साथ 10 जवान शेहीर हुए ये ऐसा जजबा देखने को बहुत कमी मिलता है हर पल्तन बहुत बहुत बहादरी से लड़ी है सरफकर से उचा हो जाता है जब इन यंग लड़कों के हम बादा देखते है उस समय कैप्टन पर रनचंडी सवार थी ऐसा काल बनकर वो तूटे दुश्मन पर कि अपनी जान की चिंता ही न की मेर साब आप कैप्टन नुंगरूम के सरवोच बलिदान के बारे में हमें बताईए कि किस तरह उन्होंने अपने जीवन को देश की रक्षा के लिए कुर्बान कर दिया और अदभुच शौर्यका प्रतर्शन किया कैप्टन नुंगरूम के सर पे भूत सवार था इस सफलता के बाद उस जियाले ने दूसरे ठिकाने पे छपट्टा मार के एक दुश्मन से उसकी यूनिवर्सल मशीन गन छीनने की चेश्टा की तब ही उस यूमजी की एक बौच्छार उन्हें पूरी तरह चलनी कर दिया चक्रविजिता में गलाया को आखी अल्विदा कह चुका था अग्याओ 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 इस सारी कहानिया बहुत रुमाचकार बहुत इस्पायर करने मंदि हैं कहीं मच्जाई हमारे साथ बने रहे हम लेंगे एक छोटा सा प्लिक आनन्द नारायन मुल्ला की कविता लहू का टीका की पंक्तियां है वतन फिर तुझको पैमाने वफा देने का वक्त आया तिरे नामूस पर सब कुछ लुटा देने का वक्त आया हर एक पिजली को दुश्मन पर गिरा देने का वक्त आया वतन फिर तुझको पैमाने वफा देने का वक्त आया यह एले खाना की गासिब लुटेरों से लड़ाई है यह चड़ती रात की रोशन सवेरों से लड़ाई है बहातुर हिंद के लड़ते हैं कैसे आज दिखलाओ रिवायाते सुझा आथ को नए कुछ बाव दे जाओ मिटो तो दास्ताने हो, जियो तो तासदार आओ लहू का मा को फिर टीका लगा देने का वक्ताया वतन फिर तुझको पैमाने वफा देने का वक्ताया क्या खूम लिका है कैप्टन नुंगरूम बतन के माते पर अपने लहू का टीका लगा कर पना हो गए उनकी जीत से सेना की जो जीत तर्च हुई वो हमेशा रहेगी उनके बलीदान को हम कभी भुला नहीं सकते हैं हवाईय मिलते हैं कैप्टन नुंगरूम के परिवार से वो जब हम लोग छोता थे वो मुटलब आर्मी जोइन करने के लिए बहुत शोक था क्योंकि हम लोगा एरिया है शिलॉंग में जो आर्मी बेस है वो थीक हम उनका घर का पास में है और क्लिफ़ट देली वो आर्मी को ट्रेनिंग करते है और उनका लाइस्टाइल को डेक के मिलब उसको बहुत इंस्पार हुआ कि वो भी एक एक दिन तो आर्मी में जोइन करने है I come to know that he had to appear this a charm mission for combined defense and he was successful and after that he informed me that I have already passed this charm should I go to army he asked me and I called my wife also and we We sit together and we decided that he should join the army जुनून कहे या पागल पन कैप्टन और उनके साथ ही 4812 की पोस्ट पर कुर्बान हो गया लेकिन उनके इस असाधारन जोश से शत्रू की वो पोस्ट हमारे कबजे में आ गए मेरे साथ बताई है कि उस पोस्ट को हासिल करने के बार मारतिया सेना ने क्या एक्शन लिया उस दिन दूर शहर शिलॉंग में बादल फटा था और बारिश रोई था पर कैप्टन केशिन क्लिफोर्ड नोंगरूम की वीरगती का बदला उसकी पल्टन ने लिया उन्होंने मुकाम नहीं छोड़ा और अपने मिशिन पॉइंट 4812 पे तीन जुलाई को फुक्ता तोड़ पे कपसा कर दिया इस हमले में पाकिस्तानी सेना का एक सेनिक पहली बार बंगी बनाया गया था नायक इनायत अलीफ प्रिस दिन ओव बॉर्ड अच्छा कौन कमबक्त कहता है कि सिर्फ शादियों में सेज बिचती है कौन कमबक कहता है कि सिर्फ बेटियां ही विदा होती है मेटे भी विदा होते हैं अलबत्ता कुछ बेटों की सेज तिरंगे में रंगी होती है आसाम के गुहार्टी से 22 मील दूर राश्ट्र राजमार पे शिलॉंग की और आते हो उमलिंग नामक गाउं में आपको इसका सबूत मिल जाएगा कारगिल मार्टर्स सर्विस टेशन कैप्टन केशिंग क्लिफ़र्ड नोंगरून की सेज है क्या आप अपने सेनिकों को समझ सकते हैं? अगर समझ सकते हैं तो याद रहे कैप्टन केशिंग क्लिफ़र्ड नोंगरून थे तो हम हैं अगर समझ सकते हैं तो याद रहे एक साथी और भी था धन्यवाद मेजर अखिल प्रताब कैप्टन नोंगरून के बलिदान ने दिखा दिया कि जो वीर्ता असाधारन होती है उसका परिणाम भी असाधारन ही होता है उनकी शोर्य की गाथा हमें हमेशा प्रेरित करती रहेगी कैप्टन नोंगरून को हम दिल से सल्यूट करते हैं अब मैं दर्शकों को बता दू कि अगले एपिसोड बे हम आपके लिए लेकर आएंगे भारत मा के एक और वीर सपूद कैप्टन सचिन निमबालगर की कहानी जिन्होंने कारगिल युद्ध में अपने पराकरम से देश को विज़ाई बना है चैहिंद सरकटवाए जाने दी है ऐसा काम महान किया सरहद पर अपने वीरों ने हर दम ही जैगान किया आओ याद करें सब मिलके कारगिल की शौरगा था एक साथे और भी था उचे उचे परवत पर वो हर मुश्किल से गुजरे थे आगे आगे बढ़ने वाले कभी न पीछे हटते थे ऐसे लड़े वो देश की खातिर अपना सब खुरवान किया एक साथे और भी था एक साथे और भी था